जय हिंद एवरीवन। हम सभी बच्चों का सपना होता है कि हम एक अच्छे स्कूल से शुरुआत करें, उसके बाद एक अच्छे कॉलेज में जाएं। वो स्कूल हो सकता है कि हमारा कोई एक गवर्नमेंट अच्छा कॉलेज हो, या फिर हर बच्चे का सपना होता है कि मैं बीएचयू से पढ़ाई करूं, तो उसी प्रकार से छोटे बच्चों के लिए बीएचयू से रिलेटेड, बीएचयू से एफिलिएटेड CHS स्कूल होता है, सेंट्रल हिंदू स्कूल, जो कि वाराणसी में स्थित है और बहुत सारे बच्चों का सपना होता है कि उसमें पढ़ाई करे। उसका एक प्रोसीजर होता है उसमें एडमिशन का, जो कि इस साल फिर से शुरू हो चुका है। पिछले एक दो सालों से कोविड के कारण वो प्रोसीजर फॉलो नहीं किया जा रहा था, जो कि इस साल आपके लिए स्टार्ट किया गया है क्लास नाइन्थ और क्लास इलेवेंथ वाले बच्चों के लिए। तो आप इंडिया के किसी भी कोने में रहते हो, सभी बच्चे इस एग्जाम को दे सकते हैं, सभी बच्चे इस एग्जाम में एडमिशन पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इस एग्जाम में पार्टिसिपेट करने के बाद यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं और बीएचयू में ही अपनी पढ़ाई कर सकते हैं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में क्लास नाइन्थ और क्लास इलेवेंथ वाले बच्चों की सारी जो डेट शीट है, सारी जो क्वेरीज है, कैसे फॉर्म भरना है, सारी चीजें बताने वाला हूं। तो मेक श्योर यार इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, ताकि सभी बच्चों तक ये इंफॉर्मेशन पहुंचे किस प्रकार से chs exam का फॉर्म भरना है। तो प्यारे बच्चों, आपको ये आपके स्क्रीन पर दिख रहा हो, जैसे ही आप एक वेबसाइट खोलेंगे, जिस वेबसाइट के बारे में आगे आपको डिस्कस करूंगा, उस वेबसाइट को अगर आप खोलते हैं तो आपको इस प्रकार से एक प्रोसीजर दिखेगा। अब वो वेबसाइट सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि आप सभी लोगों को क्या करना है। आप अपने गूगल क्रोम, गूगल पे, कहीं पे भी आप ये सर्च करिएगा W W dot B H U online dot in, ठीक है, यहाँ पे आपको वेबसाइट खुल जाएगी और यहीं पर आपको सारा डेटा मिलेगा। तो जब सबसे पहले आप खोलेंगे तो कुछ इस प्रकार का आपको थीम सामने का दिखेगा, ठीक है, फ्रंट आपको इस तरीके का दिखेगा। और जब स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो आपको कुछ इस प्रकार से एक स्कूल एडमिशन 2023 का सीन दिखेगा, ठीक। इसमें देखिए ऊपर है school admission for apply for class LKG, apply for class nursery, apply for class 1 और अप्लाई फॉर क्लास 6। ये आपको शायद ना करना हो क्योंकि इस वीडियो को क्लास एट्थ के बच्चे देख रहे होंगे, टेंथ के बच्चे देख रहे होंगे, उन्हीं बच्चों के लिए क्लास नाइन्थ में एडमिशन लेने के लिए और क्लास इलेवेंथ में एडमिशन लेने के लिए ये वीडियो बनाई गई है। स्कूल एंट्रेंस टेस्ट होने वाला है आपका 2023-24 बच्चों के लिए, जो कि आपका क्लास नाइन्थ के लिए और क्लास इलेवेंथ के लिए। तो अगर आप क्लास नाइन्थ में जाने वाले हो तो आप इस एग्जाम को भर सकते हो, अगर आप क्लास इलेवेंथ में जाने वाले हो तो आप इस एग्जाम फॉर्म को भर सकते हो। सारी डेट्स मैं आपको बता देता हूं कि इस एग्जाम की availability of online application form ये स्टार्ट हो चुका है 25 फरवरी से, जो कि आपके लिए वेबसाइट पर अवेलेबल है। कब तक ये अवेलेबल रहेगा? Last date for online submission of application form is March 30 2023। तो 30 मार्च तक दुनिया के, मतलब भारत के किसी भी कोने से हर एक बच्चा इस एग्जाम फॉर्म को भर सकता है और इस एग्जाम में अपीयर हो सकता है। ऑनलाइन आपको इसका एग्जाम फॉर्म भरना है। Date of correction online form आपका क्या हो जाएगा, 31 मार्च से 4 अप्रैल 2023 तक। इसका मतलब पूरा मार्च आप भर सकते हैं फॉर्म को, अभी पूरी मार्च की डेट आपको बची हुई है। Date of issuing online admit card 15 अप्रैल को आपका एग्जाम का एडमिट कार्ड आ जाएगा। अब आपके मन में आ रहा होगा भैया ये एग्जाम कब होगा, डेट्स तो बताओ, आओ सारी चीजें बताऊंगा।
तो भैया क्लास इलेवेंथ का जो सॉरी क्लास नाइन्थ का जो एग्जाम है वो 26 अप्रैल 2023 वेडनेसडे को है, सुबह 8 बजे से लेकर 10 बजे तक, यानी दो घंटे का पेपर होने वाला है। क्लास नाइन्थ वाले बच्चों अपने डेट्स याद कर लो। डेट्स क्या है? 26 अप्रैल 2023। क्लास इलेवेंथ मैथ्स के लिए जो अप्लाई करेंगे उनका Exam Date है अप्रैल 27 2023। क्लास इलेवेंथ बायोलॉजी के लिए जो बच्चे अप्लाई करेंगे उनका डेट है अप्रैल 28 2023। क्लास इलेवेंथ आर्ट्स के लिए जो बच्चे करेंगे उनका डेट है अप्रैल 29 2023। क्लास इलेवेंथ कॉमर्स के लिए जो बच्चे अप्लाई करना चाहते हैं तो उनका डेट है अप्रैल 30 2023। इसका मतलब आप chs में एडमिशन लेने के लिए तैयार हो जाइए, एग्जाम फॉर्म भरिए, पूरा मार्च का आपका डेट है, अप्रैल में आपको एग्जाम देना है। बाकी मैं आपको बता देना आगे वाला प्रोसीजर। आपका जो आंसर की आने वाला है मई 10 2023 में आने वाला है। रजिस्ट्रेशन चैलेंज करने के लिए आपको मई 11-12 मिलेगा, जो आपको गलतियां लगी। Date of uploading final answer key वो 25 मई को आएगा फाइनल आंसर की। Tentative date of SET 2023 result declaration है जून 5 2023, यानी आप अप्रैल के एंड में अपना पेपर देंगे, मई भर आपको इंतजार करना पड़ेगा, जून 5 को मोस्ट प्रोबेबली आपका आंसर वो आ जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा। हाँ, सारी अपडेट आपको हमारे Telegram चैनल पर मिलेगी, हर पीडीएफ के Telegram पर आपको दिख, पीडीएफ पे दिख रहा होगा Telegram चैनल हमारा। यह Telegram चैनल, आपको Telegram ऐप पर जाना है, वहां पे सर्च करना है rankerschs, वहां पर आपको पीडीएफ, नोट्स, मेरी रिकमेंडेशन, बुक्स कौन सी लेनी है, आपसे लाइव डिस्कशन, सारी चीजें हुआ करेंगी। तो जो भी बच्चे क्लास नाइन्थ और क्लास इलेवंथ में इंटरेस्टेड है एग्जाम फॉर्म भरने के लिए, वो जाकर इस Telegram चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेंगे। चलिए आगे की इंफॉर्मेशन लेते हैं प्यारे बच्चों। टेंटेटिव डेट ऑफ काउंसलिंग, जो आपकी काउंसलिंग स्टार्ट होती है इस, इस स्कूल में एडमिशन लेने के लिए, वो आपका 22 जून के आसपास, मतलब जून के एंड में आपकी काउंसलिंग होगी। अब इसके आगे आप बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन होता है भैया कि एलिजिबिलिटी क्या होती है इसकी। फॉर क्लास नाइन्थ आपका जो एज होना चाहिए वो तेरह साल से पंद्रह साल के बीच में होना चाहिए। आपका डेट ऑफ बर्थ जो होना चाहिए क्या होना चाहिए, तीस नौ दो हजार आठ से पहले का और and after तीस नौ दो हजार दस and have passed class eighth examination form from a from a recognised school. ठीक है, ये सारी चीजें आपको उस बुलेटिन में मिल जाएंगी, तो वहां से आप देख सकते हैं। फॉर क्लास इलेवन की अगर मैं बात करूं तो यहां पर 18 ईयर मैक्सिमम एज होनी चाहिए 30 सितंबर 2023 तक। Date of birth should not be before तीस नौ दो हजार पाँच से पहले पैदा हुए बच्चे नहीं भर सकते हैं इसको। And have passed class tenth examination form from a recognised board university with the required percentage of marks grade under the noted. 60% mark और equivalent grades and above in class tenth आपको होना चाहिए अगर आप इलेवंथ में एडमिशन लेना चाहते हो मैथ्स के लिए और बायोलॉजी के लिए। फर्दर 50% आपका मार्क होना चाहिए अगर आप each subject of maths and subject आप पा, पाते हो, ठीक, मैथ्स एंड साइंस। 55% और इक्विवेलेंट ग्रेड्स रिक्वायर्ड होगा class tenth aggregate for the commerce stream and class tenth for the pass art के लिए, मतलब आर्ट में आपको क्लास टेंथ में बस पास हो जाओगे तो यहाँ के क्लास इलेवंथ के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो इतनी चीजें सबको समझ में आ गई, वेरी गुड प्यारे बच्चों। चलिए आगे बढ़ते हैं। The minimum number of available seat आपको मैं बता दे रहा हूँ, क्लास नाइन्थ में 100 सीट है, क्लास इलेवंथ में आपका पचास प्लस अड़तीस अट्ठासी सीट है, बायोलॉजी में पच्चीस, इलेवंथ आर्ट्स में बारह और इलेवंथ कॉमर्स में बारह सीट है। सेंट्रल हिंदू गर्ल्स स्कूल भी होता है, एक स्कूल बॉयज स्कूल है और एक गर्ल्स स्कूल है, उसमें भी नाइन्थ में छः सीट है, इलेवंथ में सत्रह, मैथ में, बायो में सोलह, इलेवंथ कॉमर्स आर्ट्स में चालीस और इलेवंथ कॉमर्स में पच्चीस है। कुछ नोट्स है, ये सारी चीज़ें आप वहाँ से पढ़ सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। एंट्रेंस टेस्ट का मैं syllabus आपको बता दे रहा हूँ सारे, सारे प्यारे बच्चों। क्लास नाइन्थ में जो है आपका the question paper will be up to class eight standard and comprising of hundred MCQs of subject English, Hindi, maths, social science and science. ठीक है, English, Hindi, math, social science and science, ये देख लीजिए बीस क्वेश्चन आएगा। ठीक है, ये आपका बीस क्वेश्चन आएगा, ये आपका बीस क्वेश्चन आएगा, ये आपका बीस क्वेश्चन आएगा और ये आपका बीस क्वेश्चन आएगा। ठीक है, मोस्ट प्रोबेबली यही होगा, डाटा यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है। क्लास इलेवन की अगर मैं बात करूं तो द क्वेश्चन पेपर में भी क्लास टेंथ स्टैंडर्ड का वही सौ एमसीक्यू होगा, English, Hindi, physics, chemistry, mathematics and general study. तो मोस्ट प्रोबेबली क्या होता है, बीस बीस इसके क्वेश्चन होते हैं और बाकी जो होता है जनरल स्टडीज भी इसमें होता है। बायोग्रिप की अगर मैं बात करूं तो वही English, Hindi, physics, chemistry, biology and general studies आती है। आर्ट्स की बात करूं तो English, Hindi, history, geography, economics, polity, maths and general studies आती है। कॉमर्स की बात करूं तो English, Hindi, economics, maths and general studies आती है। तो आपको syllabus, पेपर में कितने क्वेश्चन आएंगे, दो घंटे का पेपर होगा, सौ क्वेश्चन आपको मिलेंगे और आपका पेपर जो होगा वो बनारस में ही होगा, यानी वाराणसी ही आपको पेपर आकर देना पड़ेगा। तो मोस्ट प्रोबेबली इसमें वाराणसी के आसपास के बच्चे ज़्यादा फॉर्म भरते हैं और वही आकर पेपर देते हैं। लेकिन अगर आप दिल्ली के रहने वाले हो, गाजियाबाद के रहने वाले हो, अहमदाबाद के रहने वाले हो, साउथ के रहने वाले हो, आप भी दे सकते हो अगर आप कंफर्टेबल हो यहाँ आने के लिए, पढ़ने के लिए और पेपर देने के लिए। अगर आपकी फीस की मैं बात करूं तो आपका पाँच सौ रुपये S C S T candidate के लिए लगने वाला है और जनरल ओबीसी और गर्ल्स सबके लिए आपका साढ़े सात सौ रुपये लगने वाला है। ठीक है, तो ये भी आप सभी लोगों को क्लियर हो गया होगा। अब मैं कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको बता देना चाहता हूं कि rankerschs का आप Telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिए। मैं आने वाले समय में आपको chs की तैयारी कराने के लिए बहुत सारी चीज़ें देने वाला हूं, बहुत सारी क्लासेस लेने वाला हूं। वो सारी क्लासेस के लिंक आपको कहां पर मिलेगी, rankerschs के Telegram में मिलेगी। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, Telegram चैनल एक है हमारा जो कि मेनली ओरिएंटेड बनाया गया है rankerschs के लिए, chs वाले बच्चों के लिए बनाया गया। तो मेक श्योर आप क्या करिए, rankerschs सर्च करिए, वहां पे ज्वाइन कर लीजिए। आप में से बहुत सारे बच्चे फ्यूचर में जाकर जेईई या नीट जैसे एग्जाम को क्वालिफाई करना चाह रहे होंगे। वो सोच रहे होंगे कैसे भैया हम क्लास नाइन से, क्लास टेंथ से, क्लास एट से, क्लास इलेवन से अपनी जेईई या नीट की प्रिपरेशन स्टार्ट करें। तो आज मैं एक बहुत प्यारा सेशन लेने वाला हूँ। उस सेशन की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।
फ्यूचर में भी अगर कोई बच्चा वीडियो देख रहा है तो उस लिंक से, डिस्क्रिप्शन बॉक्स से उस वीडियो को जरूर देखेगा, उसको एक आइडिया लगेगा कि क्लास एट्थ का बच्चा कैसे जेई या नीट जैसे बड़े एग्जाम को क्रैक करने के लिए अभी से तैयारी शुरू कर सकता है।
तो यार आप फ्यूचर में जाकर बहुत बड़े बड़े एग्जाम क्रैक करने वाले हो तो उसकी तैयारी आपको शुरू से ही करनी पड़ती है। आप में से कोई बच्चा अगर इंटरेस्टेड है कि मुझे भैया नाइन्थ या टेंथ से ही जम के तैयारी करनी है, आई ओ क्यू एम जैसे एग्जाम को टारगेट करना है, एन एस सी जी एस जैसे एग्जाम को टारगेट करना है, तो आप अगर एक प्लेटफॉर्म खोज रहे हो तो अनअकैडमी आपको एक बहुत बढ़िया प्लेटफॉर्म देता है, जहाँ पर आपको बहुत अच्छे अच्छे टीचर मिल जाते हैं एक ही प्लेटफॉर्म पर, जो कि आपको अलग अलग एग्जाम की तैयारी करवाते हैं। तो आप में से कोई बच्चा अगर पढ़ना चाहता है, अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेने की सोच रहा है, तो ये बहुत ही अच्छा टाइम चल रहा है अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेने का। इस समय इस पर ट्वेंटी परसेंटेज का ऑफ चल रहा है। हमेशा क्या होता है कि टेन परसेंटेज का ऑफ चलता है, तो आपको ये ट्वेंटी परसेंटेज ऑफ मिलेगा कैसे? आपको कोड यूज करना है KISHAN10। क्या यूज करना है? KISHAN10 कोड यूज कर लेना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उसको क्लिक करके आप एक साल का सब्सक्रिप्शन ले लो और मेरे मेंटरशिप के अंदर कोई भी एग्जाम जो भी आपको टारगेट कर रहे हो उसकी तैयारी करना शुरू कर दो। तो जाओ यार फटाक से सब्सक्रिप्शन ले लो। सब्सक्रिप्शन लेने के बाद मुझे Telegram पर मैसेज करो, मैं तुम्हारे मेंटरिंग भी करूंगा।
chs एक स्कूल है जो कि बहुत रिकॉग्नाइज्ड स्कूल है। अगर आप इसमें एंट्री लेते हो तो आप समझ लो बहुत सारे बच्चों में से निखर कर बाहर निकलोगे और अपनी प्रतिभा को देखोगे, अपने पोटेंशियल को पहचानोगे, एक अच्छो, अच्छे बच्चों के बीच में रहोगे। तो आप सभी लोगों को मैं कहूँगा कि आप सभी लोगों को एग्जाम देना चाहिए। और भी सारी डिटेल्स मैं लगातार आपके साथ डिस्कशन करता रहूँगा। syllabus क्या है, बुक्स क्या है, कैसे प्रिपरेशन करें, स्ट्रेटजी क्या होगी, सारी चीज़ें आपको इसी चैनल पर मिलेगी। तो मेक श्योर अगर आप chs की तैयारी कर रहे हो तो इस वीडियो को लाइक कर दो, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो। आने वाले समय में आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। शाम चार बजे आज का इस सेशन है, आप जरूर आइएगा। Link in the description box, most welcome. धन्यवाद, जय हिंद।